आज गृह विभाग के माध्यम से कैबिनेट में यह निर्णय लिया गया है कि जो Uttar Pradesh के मूल निवासी हैं, केंद्रीय अर्धसैनिक बल में, सेना में, थल सेना में, वायु सेना में, जल यानी नौसेना में, तो इन सभी जो भी अर्धसैनिक बल हैं, अभी तक प्रदेश सरकार उनके शहीद होने पर, उनके ऑन द जॉब उनकी मृत्यु होने पर 25 लाख रुपए की धनराशि दी जाती थी। आज कैबिनेट में माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में यह निर्णय लिया गया है कि जो भी शहीद होगा हमारे प्रदेश का, किसी भी बल का होगा, तो उसे उसके परिवार में कुल 50 लाख रुपए की धनराशि दी जाएगी, जिसमें से 35 लाख रुपए की धनराशि उनकी पत्नी और उनके बच्चों को दी जाएगी और 15 लाख रुपए की धनराशि उनके जो माता-पिता हैं, जो भी सर्वाइविंग मेंबर्स होंगे, उनके लिए दिया जाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है और इसे 1 अप्रैल 2020 से लागू कर दिया है।